हेलो दोस्तो कैसे हैं आप आज हम लेकर आये हैं बहुती स्पेसल आपके सामनी चटनी यह हमने लसन से बनाई हैं इसको आप श्टोर करके रख सकते हैं सास से आड़ दिन तक खराब नहीं होने वाली हैं हेलो दोस्तो कैसे जी आप आज हम लेकर आये हैं गर्णी की स्पेसल चटनी यहां पर हमने लेसन लिया है और 500 ग्राम दुखरे लिये हैं इसको आज हम गाओ की तरीके से बनाने वाले हैं तो इसके लिए हम प्योग करेंगी मेक्सिका भीकुल मूनी यहां पर हमने सिलर यहां पर हमने लिया है लस्सुन को और टमाटर को हमने काट लिया ता पहले ही अभी सबको हम अच्छे से बट्टे से ऐसे पीस लेंगे जब हम सिल पट्टे पर इस तरह से चटनी बनाते हैं यकीन मानिये बहुत ही टेश्टी बनती है पहले सभी लोग इसी तरह से चटनी बनाते थे और गर्मियों में जब आप इस तरह से चटनी बनाएंगे तो घर में जो अगर एक आदमी एक दो रोटी खाता हो तो उकम से कम छे रोटी खा जाता है इस तरह से चटनी जब बना कर हम तयार करते हैं बहुत ही टेश्टी लगती है शाइड से हम इसको कोर्नर से थो बहुत ही स्पेसल लगती है बहुत ही ज्यादा टेश्ट आने वाला है चटनी में फटा फट से आप इस तरह से तयार कर सकते हैं नहीं तो आप इसे मिक्सी में भी पीश सकते हैं अगर आपके पास सिलबटा ना हो अच्छे से हमने इसका महिन पेश्ट बना लिया है और इस बिना पानी के हम इस चटनी को बनाएंगे बहुत ही बहतरी मन कर तयार होती है दोस्तों इस तरह से अभी इसको हम हातों की सायता से एक बावल में डाल लेंगे हाथ मैंने काफी अच्छे से साफ किये हुए है इसी तरह से बिलकुल साफ कर देना है चटनी बिलकुल नहीं हम चाहिए है घी को थोड़ा गरम होने देंगे और इसमें वन इस्पून जायेगा जीरा है ओन टेमल इसपून इंप्या है जीरे को अच्छे से चटक जाएगा इसको थोड़ा हलके से हिलाते रहेंगे ऐस को थोड़ा यहां पिर मेडियम फिलेम पर ही रखेंगे बसाली फु कीए वां मिर्च नमक किए घ्रम अनुट को सब्सकून मद यह सब्सक्रिटें शब्सकून के लाइगर कुका है अब इसमें डालेगे हम 2 डेबल स्पून धनिया पावडरे और वन इस पून डाले गेम कास्मेन नमक बने नमक हुआ है लिया है और इसके साथ ही डाल देंगे हम जो यह हमने मिस्वर्ट तैयार किया था लैसून और टमाटर का अच्छे से इसको चलाते रहेंगे चार से पाच मेड़ में हमारी च्ट्नी तयार हो जाएगी अच्छे से बिलकुल इसको बारिक हमें कर देना है पानी इसका बिलकुल खतम कर देना है इस चटनी को आप साथ से आर दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं बहुती बहती बहती लगती है दोस्तों गर्मियों में इस तरह की आप चटनी बनाएं और इंजोई कीजिए यहां मैं आपको याद दिला तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कीजिए अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अच्छे से आप देख सकते हो पानी अच्छे से भुन चुका है इसका चटनी लगभग हमारी तैयार हो चुकी है अच्छे से इसको इस तरह से हिलाते हुए बिल्कुल हम रेडी कर लेंगे चटनी को इस तरह की चटनी को आप नमक की रोटी के पहले क्या होता था गाओं में नमक की रोटी बना लेते थे और उसके साथ यह चटनी सर्व की जाती थी बहुत ही टेश्टी लगती थी लेकिन आप सब्जी बना सकते हैं सब्जी के साथ रोटिया और यह चटनी सर करें तो बहुत ही टेश्टी और लाजवाब लगती है दोस्तों इसमें एक अलग ही तरह का टेश्ट आता है अब अच्छे से इसको हम भुन लेंगे जैसे जैसे यह भुनेंगी अब आपको मैं दिखाती हूँ अब यह चटनी बिल्कुल हमारी रेडी हो चुकी है यहाँ पर हमने बिल्कुल इसमें यह ध्यान रखना है कि पानी बिल्कुल ना रहे अच्छे से पानी खताम हो चुका है आप इसको हम एक बावल में ट्रांसफर कर लेंगे आप देख सकते हो कितनी कमाल की बन कर तयार होई है बहुती बहतरिन आप इसे एंजोई करें, खाएं, रोटियो के साथ सर्व करें बहुती बहतरिन लगती है वाउ, सुपर थैंक्स फोर वोचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नहीं रेस्पी के साथ पसंद आए तो कमेंट जरूर करना